Hello friends, welcome to our channel Neu Markets. आज के इस वीडियो में हम लोग आज का ट्रेड सेटअप डिस्कस करेंगे, आज के ट्रेड्स जो हमने लिए BankNifty में, और कल के दिन थर्सडे फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर जो कि BankNifty का वीकली एक्सपायरी है, उस दिन हमारा ट्रेड प्लान क्या रहेगा, क्या लेवल्स रहेंगे, हम डिस्कस करते हैं आगे चार्ट पर। तो हमारा ये चार्ट है आज का BankNifty का फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम में। तो आज मार्केट थोड़ा गैप अप ओपन हुआ। गैप अप होने के बाद जो फर्स्ट कैंडल है वो अगर आप देखें वो प्रीवियस डे हाई के पास में, और जो ओपन इंटरेस्ट था कॉल साइड का सबसे ज़्यादा फोर्टी फोर थाउजेंड, वो जो लेवल हमने मार्क किया था इस लेवल के आसपास आई, टच किया उसने इस लेवल पे। तब तक हमने कोई ट्रेड इनिशिएट नहीं किया, हमने वेट किया, मार्केट ने कंसोलिडेट किया ये फर्स्ट कैंडल के हाई पर। उसके बाद थोड़ा सा डाउनवर्ड्स मूव आया। उसके बाद आप देख सकते हैं जहाँ हमने ये मार्क किया है यहाँ पर बना था डबल बॉटम। ये double bottom previous day high और जैसे मैंने आपको बताया फोर्टी फोर थाउजेंड जो कॉल साइड का ओपन इंटरेस्ट है एग्जैक्टली उस लेवल पे बना था। तो अगर आप देखें तो जैसे ये रेड कैंडल का हाई ब्रेक होता है, ये हमारी एंट्री थी, उसके बाद ये मार्केट बुलिश ही रहा काफ़ी देर तक। आ, लगभग अगर आप देखें आज का BankNifty का डे वो बहुत एक रेंज में ही घूमा, डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का ही मूव हुआ होगा कल की तरह BankNifty में। आजकल BankNifty डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट ही पूरे दिन में मूवमेंट दे रहा है। तो कल जो कि फेड रेट आज रात में आएंगे, उसके बाद कल एक्सपायरी है, तो कल के दिन हम लोग को एक डिसीसिव मूव मिल सकता है। तो वो हम अब आने वाले जब चार्ट को डिस्कस करेंगे कल के प्लान, तब हम बात करेंगे। तो ये हमारा पहला ट्रेड था। उसके बाद यहाँ पर कोई भी ट्रेड नहीं था हमारे लेवल्स के हिसाब से। उसके बाद ये जो दूसरा ट्रेड मैंने मार्क किया है ये भी एकदम सेम लेवल के पास है, एकदम सेम लेवल पे अगर आप यहाँ देखें ये इवनिंग स्टार पैटर्न फॉर्म हुआ था, तो ये भी एक बुलिश ट्रेड था जो कि आपको कुछ हंड्रेड पॉइंट्स तक का मूव देके गया, कुछ एट्टी टू हंड्रेड पॉइंट्स का मूव हमें यहाँ मिला था। तो ये दो ट्रेड्स थे फ्रेंड्स जो हमारे लेवल्स पे थे। तो एक और ट्रेड जो आज हमें मिला था अदर देन जो हम अपने लेवल्स के आसपास लेते हैं, वो था एक, अगर आप यहाँ देखें एक हेड एंड शोल्डर बना था। मॉर्निंग का जो हाई का ब्रेकआउट था उसका फेलियर हुआ, उसके बाद एक ये head and shoulder pattern form हुआ। तो ये जो लाइन ड्रॉ की है जब इसका ब्रेकडाउन हुआ उसके साथ ये पैटर्न कंफर्म हो गया और ये डाउन साइड का एक ट्रेड बना। तो लगभग हमारे तीन ट्रेड हुए, दो हमारे लेवल्स के पास में और एक ये हमने हेड एंड शोल्डर पैटर्न के बेसिस पे जो आज लिया। तो ये आज का था ट्रेड्स। अब चलते हैं चार्ट पे और देखते हैं कल के लिए क्या लेवल्स रहेंगे जिसको यूज़ करेंगे हम कल के सेशन के लिए। फ्रेंड्स, ये हमारा चार्ट कल के लेवल्स के साथ रेडी है। हमारे पास 43,000 और 43,500 पे पुट साइड के सबसे ज़्यादा maximum open interest put side के इस लेवल पे है। ये पुराने दो डिमांड जोन है जिसको हम पुराने वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। वीकली सपोर्ट हमारा 43,269 पर है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर आप देखिए एक ही सपोर्ट जोन है 43,800 से लेके 43,853 तक। अगर आपको याद हो पुराने वीडियोस में ये पहले एक सप्लाई जोन हुआ करता था। जब मार्केट ने यहाँ पर ये ब्रेकआउट दे दिया तो ये अब एक सपोर्ट जोन बन गया है। ये ध्यान रखिए, ये अभी डिमांड जोन नहीं बना है, यहाँ से बहुत बड़ी बाइंग नहीं आई है, लेकिन यहाँ पर मार्केट अगर आया तो यहाँ पे एक सपोर्ट डेफिनेटली ले सकता है। तो इसको हमने मार्क किया है support zone. Previous day low, previous day high, यहाँ और प्रीवियस डे क्लोज, ये तीन लेवल्स आज के बेसिस पे मार्क किए हैं हमने। कॉल साइड का ओपन इंटरेस्ट जो है ये 44,000 पे है और पुट साइड का भी अभी 44,000 पे ही है। तो ये जो 44,000 है ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल अभी भी बना हुआ है, क्योंकि Banknifty ने डिसिसिवली अभी तक इसके ऊपर ट्रेड तो किया लेकिन जो क्लोजिंग दी है वो उसी लेवल पे दी है। तो कल का सेशन बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है क्योंकि Banknifty ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रिटिकल लेवल पे क्लोजिंग दी है 44,000 और आज फेड रेट अनाउंसमेंट भी है यूएस में। उसके बाद कैसे मार्केट रिएक्ट करेगा, I think आज का दिन किसी ने भी बाइंग सेलिंग करने के लिए वेट करेंगे कल के लिए कि फेड रेट का डिसीजन आ जाए, उसके बाद ही मार्केट का डायरेक्शन डिसाइड हो। तो फ्रेंड्स, कल के सेशन में जब मार्केट ओपन होता है हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है कि क्योंकि न्यूज़ बेस्ड है, अगेन हम लोगों को अपने लेवल्स को ज़रूर देखना है, पर जब न्यूज़ बेस्ड होता है तो पहले कुछ मिनट और स्पेशली एक्सपायरी है तो मार्केट को ज़रा सेटल होने दीजिए, प्राइस को कंफर्म होने दीजिए कि डायरेक्शन वो क्या ले रहा है, उसी के बाद कल हम ट्रेड्स इनिशिएट करेंगे। तो मॉर्निंग में अगर बहुत अच्छा कुछ सेटअप बनेगा हमारे लेवल्स के पास तभी ट्रेड करेंगे, अदरवाइज आप पहले एक डायरेक्शन को कल क्लियर होने दीजिए, उसके बाद ही कल कुछ ट्रेड्स इनिशिएट करेंगे। स्पेशली जैसे मैंने आपको बताया न्यूज़ के बाद हमें ये एक स्टेप ज़रूर लेना पड़ता है, क्योंकि उस, क्योंकि तब लेवल्स इतना सब काम नहीं करते अगर कोई न्यूज़ बेस्ड प्राइस मूवमेंट हो तो। तो अगर कल प्राइस गैप डाउन ओपन होता है तो ज़रूर इस पे हमें ध्यान रखना है कि जब हमारे सपोर्ट जोन के पास आए तो यहाँ पर 43,800 का अच्छा सपोर्ट है, 43,800 से 850 के बीच में प्राइस यहाँ पर इसके आसपास आए या इसको टच करे, इसके अंदर आए, यहाँ पर कोई बुलिश सेटअप बनेगा तो हम डेफिनेटली इसके लिए एक बाइंग ट्रेड लेंगे।
दूसरा चीज़ यहाँ पर हमें देखना है, अगर ये फेड रेट ऐसा डिसीजन आता है और मार्केट गैप डाउन की जगह गैप अप देता है तो हमें यहाँ पर देखना है कि प्राइस प्रीवियस डे हाई के आसपास कैसा रिएक्ट करेगा। यहाँ पर अगर कुछ बियरिश सेटअप बनता है तो हम लोग एक शॉर्ट ट्रेड के लिए जाएंगे, और अगर प्राइस प्रीवियस डे हाई 44,150 का जो आज लेवल है, जो उसने आज नया बनाया है, इस लेवल को क्रॉस करके इसके ऊपर सस्टेन करता है प्राइस, तब हम वेट करेंगे कि ये वापस यहाँ पर आए, थोड़ा कंसोलिडेट करे या कोई पैटर्न बनाए, उसके बाद हम एक बुलिश ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो ये तो रहेगा हमारा कल का ट्रेड प्लान। इसके बीच में अगर यहाँ पर मार्केट खुला तो I would suggest कि हम इसको ट्रेड ना करें इस लेवल के बीच में 43,987 और 44,050, ये हमारा नो ट्रेडिंग जोन रहेगा कल के लिए। आशा करते हैं आपको ये लेवल्स समझ आ गए होंगे और कल आप यूज़ करेंगे और आपका दिन बहुत प्रॉफिटेबल रहे कल का। इसी आशा के साथ बस इतना ही आज के वीडियो के लिए। आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.